हेलो दोस्तों, Avi_Mak Education में मैं अरविंद मकवाना आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखेंगे लोकसभा के Most imp प्रश्न जो एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं और आने वाले सभी एग्जाम के लिए ये महत्वपूर्ण रहेंगे। लास्ट में आपका टेस्ट भी लिया जाएगा, तो अच्छी तरह से वीडियो देखिए और टेस्ट देके आप अपना नॉलेज भी बढ़ा सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदन को क्या कहते हैं? लोकसभा कहते हैं। संविधान में लोकसभा के सदस्यों की मूल संख्या क्या है? 552। वर्तमान में लोकसभा में कितने सदस्य हैं? 545। संविधान में कितने दिखाए गए हैं? 552। और वर्तमान में है कितने पूछे तो 545। राष्ट्रपति आंग्ल भारतीय समुदाय के कितने प्रतिनिधियों को लोकसभा में नामित कर सकता है? दो प्रतिनिधियों को नामित कर सकते हैं। कौन से संप्रदाय से? तो आंग्ल भारतीय समुदाय से। लोकसभा में किस आधार पर सीटें आवंटित होती है? जनसंख्या के आधार पर। वर्तमान लोकसभा में प्रत्यक्ष राज्य के लिए स्थानों का आवंटन किस पर आधारित है? 1971 की जनगणना पर आधारित है। लोकसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? 25 वर्ष होनी चाहिए। कौन सा राज्य सबसे अधिक प्रतिनिधि लोकसभा में भेजता है? उत्तर प्रदेश। कभी भी ऐसा क्वेश्चन आए तो हमेशा उत्तर प्रदेश आएगा, चाहे राज्यसभा का पूछे, चाहे लोकसभा का पूछे, चाहे कौन सी विधानसभा में सबसे ज़्यादा सीटें, सब में उत्तर प्रदेश आएगा, याद रखिएगा। उत्तर प्रदेश के बाद सबसे अधिक संसदीय क्षेत्र किस राज्य में है? महाराष्ट्र में है। किस राज्य में लोकसभा सदस्यों की संख्या सबसे कम है? नागालैंड, सिक्किम व मिजोरम में सबसे कम है। कौन सी लोकसभा के चुनाव चार चरणों में हुए थे? चौदहवीं जो लोकसभा थी उनके चुनाव चार चरणों में हुए थे। लोकसभा का नेता कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है। लोकसभा का संचालन कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष करते हैं। भूतपूर्व सांसद सदस्यों को पेंशन व्यवस्था कब लागू की गई? 1976 ईसा में लागू की गई। लोकसभा में कम से कम कितने सत्र जरूरी होते हैं? वर्ष में दो बार जरूरी होता है, लेकिन हमारे यहाँ पे वर्ष में तीन बार होता है। कम से कम दो बार तो होना ही चाहिए, संविधान में लिखा हुआ है। लोकसभा को कौन भंग कर सकता है? राष्ट्रपति कर सकते हैं, लेकिन प्रधानमंत्री की सलाह पर ही कर सकते हैं।
वित्तीय बिल कहाँ पास हो सकता है? लोकसभा में पास हो सकता है। अविश्वास प्रस्ताव किस सदन में लाया जाता है? लोकसभा में लाया जाता है। बजट किसके द्वारा पारित किया जाता है? लोकसभा द्वारा किया जाता है। अस्थायी लोकसभा अध्यक्ष को क्या कहते हैं? प्रोटेम स्पीकर कहते हैं। प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। लोकसभा के सदस्यों की निर्योग्यता से संबंधित प्रश्नों का निर्णय कौन करता है? लोकसभा के अध्यक्ष। कितने दिनों तक अनुपस्थित रहने पर लोकसभा के सदस्य की सदस्यता समाप्त हो जाती है? दो माह यानी कि साठ दिन। किस विधेयक को केवल लोकसभा ही पारित करती है? वित्त विधेयक को। किस अवस्था में संसद लोकसभा का कार्यकाल बढ़ा सकती है? आपातकाल की स्थिति में। संसद एक बार में लोकसभा के कार्यकाल में कितने समय के लिए वृद्धि कर सकती है? एक वर्ष के लिए कर सकती है। किस वर्ष लोकसभा का कार्यकाल एक एक करके दो बार बढ़ाया गया? 1976 में। राजनीतिक शब्दावली में शून्यकाल का अर्थ क्या है? प्रश्नोत्तर सत्र। यदि कोई व्यक्ति राज्यसभा का सदस्य है तो क्या वह लोकसभा में अपना वक्तव्य दे सकता है? हाँ, दे सकता है। मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होती है? लोकसभा के प्रति। लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव कौन करता है? लोकसभा के सदस्य। लोकसभा अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसे देता है? लोकसभा उपाध्यक्ष को देते हैं। तो ये अध्यक्ष जो है उपाध्यक्ष को देते हैं और उपाध्यक्ष जो है वो अध्यक्ष को देते हैं। लोकसभा का अस्थायी अध्यक्ष कौन नियुक्त करता है? राष्ट्रपति करता है। लोकसभा का सचिवालय किससे नियंत्रित होता है? लोकसभा अध्यक्ष से। निर्णायक मत देने का अधिकार किसको है? लोकसभा के अध्यक्ष को है। भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? जीवी मावलंकर, गणेश वासुदेव मावलंकर। कई बार पूछा गया है, याद रखिएगा। लोकसभा महासचिव की नियुक्ति कौन करता है? लोकसभा के स्पीकर यानी लोकसभा अध्यक्ष। भारतीय संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा के अध्यक्ष करते हैं। लोकसभा में किसी विधेयक को धन विधेयक के रूप में कौन प्रमाणित करता है? लोकसभा के अध्यक्ष।
किस समिति का पदेन अध्यक्ष लोकसभा अध्यक्ष होता है? नियम समिति। नियम समिति का जो अध्यक्ष होता है वो लोकसभा का भी अध्यक्ष होता है। किस किस स्पीकर के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाया गया? के एस हेगड़े के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था। लोकसभा का जनक किसे माना जाता है? जीवी मावलंकर यानी गणेश वासुदेव मावलंकर को लोकसभा का जनक या लोकसभा का पिता भी कहा जाता है और लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष भी यही थे। किस लोकसभा अध्यक्ष का कार्यकाल सबसे लंबा रहा? बलराम जाखड़। लोकसभा के अध्यक्ष या उपाध्यक्ष की अनुपस्थिति में लोकसभा की अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा का वरिष्ठतम सदस्य करता है। राष्ट्रमंडल अध्यक्षों के सम्मेलन का पदेन महासचिव कौन होता है? लोकसभा महासचिव होता है। भारत के लोकसभा अध्यक्ष किस देश के हाउस ऑफ कॉमन्स के अध्यक्ष की तरह होते हैं? इंग्लैंड के, इंग्लैंड में जो है हाउस ऑफ कॉमन्स उनकी तरह होते हैं। लोकसभा का सचिवालय किसके प्रत्यक्ष पर्यवेक्षण एवं नियंत्रण का कार्य करता है? लोकसभा अध्यक्ष। लोकसभा के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे? अनंत शयनम आयंगर। भारत की प्रथम महिला लोकसभा अध्यक्ष कौन है? मीरा कुमार। अब आपकी टेस्ट, जो हमने वीडियो देखा उसी में से आपको यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाएंगे जिनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। उससे पहले यदि वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। पहले टेस्ट देखेंगे, उसके बाद इसका PDF कैसे मिलेगा वो भी बताता हूँ। टेस्ट में वर्तमान में लोकसभा में कितने सदस्य हैं, वर्तमान की बात चल रही है, संविधान में कितने हैं वो भी आप बताना चाहे तो बता सकते हैं। लोकसभा का नेता कौन होता है? लोकसभा को कौन भंग कर सकता है? और अस्थायी लोकसभा अध्यक्ष को क्या कहते हैं? चारों क्वेश्चन जो है एग्जाम में बार-बार पूछे गए हैं, तो इनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। यदि आंसर नहीं आते तो आप वीडियो को फिर से देख सकते हैं। इस वीडियो की PDF पाने के लिए डिस्क्रिप्शन में मेरी TELEGRAM चैनल और WhatsApp ग्रुप की लिंक है, वहाँ पे आप जुड़ जाएंगे तो वहाँ पे आपको डेली करंट अफेयर और MOST IMP PDF और लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब की अपडेट मिलती रहेगी। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching my video.